हेलो, नमस्कार, गुड मॉर्निंग दोस्तों। एक बार फिर से आपका मेरे इस, इस चैनल पर हार्दिक स्वागत है। आज मैं कुछ ऐसे शब्द लेकर आया हूँ जिनमें अधिकतर लोग कंफ्यूज रहते हैं, वो उनका सही से अर्थ नहीं जान पाते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। टॉपिक है अगोचर व अज्ञेय में अंतर तथा अनभिज्ञ व अज्ञेय में अज्ञ में अंतर। अनभिज्ञ व अज्ञ में अंतर, अगोचर व अज्ञेय में अंतर तथा अनभिज्ञ व अज्ञ में अंतर। तो सबसे पहले देखते हैं अगोचर का क्या अर्थ होता है। अगोचर जिसे इंद्रियों द्वारा न जान सके बल्कि प्रज्ञा मतलब बुद्धि से जाना जा सकता है, जिसे इंद्रियों द्वारा नहीं जान सकते लेकिन हम अपनी बुद्धि से ज्ञान से उसे जान सकते हैं। उदाहरण के लिए हम ले सकते हैं ईश्वर अगोचर है, ईश्वर को हम अपने इंद्रियों से नहीं जान सकते हैं। अगला शब्द है अज्ञेय। अच्छा, इंद्रियां दस होती हैं, पांच ज्ञानेंद्रियां होती हैं, पांच कर्मेंद्रियां। इसके ऊपर मैं अगला वीडियो बनाऊंगा जिसमें आप डिटेल से जान पाएंगे। अगला शब्द है अज्ञेय, जिसका बोध होना असंभव हो, जिसको जान पाना असंभव हो, वो कहलाता है अज्ञेय। उदाहरण के लिए ईश्वर अज्ञेय है, ईश्वर को जान जान पाना असंभव है। अगला शब्द है अनभिज्ञ, जिसे किसी बात की जानकारी न हो, जो कुछ भी नहीं जानता हो। उदाहरण के लिए मोहन इस मामले में अनभिज्ञ है, उसे इस मामले में किसी प्रकार की जानकारी नहीं है। अज्ञ जो जानता नहीं हो पर बताने पर जान जाए, पहले से कुछ नहीं जानता लेकिन बताने पर वो जान जान सकता है। उदाहरण के लिए हम ले सकते हैं मोहन अज्ञ अवश्य है पर अबोध नहीं। उम्मीद करता हूँ आपको इन चारों शब्दों के अर्थ अच्छे से समझ आए होंगे और आप इनमें अंतर भी सही से कर पाएंगे। तो मिलते हैं इसी प्रकार के एक अन्य वीडियो में। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।